दीदी, शेहर में मेरे अधिकतर दोस्तों के पास email account है मैं भी एक रखने का इच्छुक हूँ क्या मैं भी email account खोल सकता हूँ बिलकुर रोहन, तुम भे विभिन email सेवाओं के द्वारा अपना email account खोल सकते हो लेकिन कैसे दीदी, मैं email के बारे में कुछ भी नहीं जानता हूँ ठीक है, मैं तुमें दिखाती हूँ कि email सेवाओं के द्वारा तुम अपना account कैसे खोल सकते हो बहुत अच्छा दीदी email या electronic mail इंटरनेट पर संदेशों के आदान प्रदान का एक तरीका है email में कई भाग होते हैं प्राप्तकरताक्षेत्र, विशेक्षेत्र और संदेशक्षेत्र इन अनुप्रयोगों का उप्योग करने के लिए आपके पास एक email account होना चाहिए वेब आधारित बहुत सारी email सेवाएं उपलब्ध हैं जैसे Gmail, Yahoo और Hotmail आप इन में से किसी एक वेब साइट पर अथवा सभी पर अपना email account बना सकते हैं चलो हम सीखते हैं कि आप अपना Gmail account कैसे बनाएंगे और संचालत करेंगे Gmail account बनाने के लिए पहले web browser खूले अब address बार में www.gmail.com टाइप करें तब go button पर क्लिक करें या enter button दबाएं उसके बाद नया account बनाएं पर क्लिक करें अब online पंजी करन फॉर्म भरें तब आगे बटन पर क्लिक करें और तब Gmail पर जारी रखें पर क्लिक करें अब अपना email account प्रयोग कर सकते हैं Gmail account का प्रयोग करना Gmail account तक पहुँचने के लिए आपको पहले sign in करना होगा और इसके लिए पहले Gmail homepage पर जाएं और screen पर दाई और दिखाए गए पर अपना उपयोग करता का नाम वो password टाइप करें फिर sign in बटन दबाएं अब आप अपने account प्रष्ट देख सकते हैं प्रष्ट पर विभिन लिंक जैसे inbox, start, important, sent mail, draft और compose होते हैं ये लिंक अपने से संबंदित जानकारी रखते हैं inbox सभी प्राप्त होने वाले संदेशों को संचित करता है inbox पर क्लिक करके आप प्राप्त सभी संदेशों तक पहुँच सकते हैं आप अपने online मित्रों से गपशब भी कर सकते हैं दाहिने भाग पर आप प्राप्त की गई सभी email को देख सकते हैं और उनमें से किसी को देखने के लिए आप उसे खोल सकते हैं यदि आप email भीजने वाले को जवाब देना चाहते हैं तो email के दाहिनी और दिख रहे तीर पर क्लिक करें और फिर reply बटन पर क्लिक करें एक reply box दिखाई देगा जिस पर सेवा में के क्षेत्र में प्राप्त करता की email आईडी दर्ज होगी संदेश क्षेत्र में अपना जवाब टाइप करें फिर email भेजने के लिए उपर दाहिनी और दिख रहे भेजें बटन पर क्लिक करें दीदी अपने किसी एक मित्र को email कैसे भेज़ चकता हूँ यह बहुत आसान है केवल नीचे दिये गए पदों का अनुसरन करें पहला compose संदेश बनाए पर क्लिक करें एक नई संदेश विंडो दिखेगी तब सेवा में क्षेत्र में उसकी email ID टाइप करें जिसे आप संदेश भेजना चाहते हैं कई लोगों को एक साथ ही संदेश भेजने के लिए आप सेवा में क्षेत्र में अलपविराम के साथ उनकी ID टाइप कर उन्हें एक साथ ही संदेश भेज सकते हैं अब विशेक शेत्र में अपने संदेश का विशे टाइप करें विशेक शेत्र बॉक्स के ठीक नीचे Attach File Link पर क्लिक करके आप अपने संदेश के साथ दस्तावेज या चित्र भी भेज सकते हैं संदेश ख्षेत्र ठीक उपर फॉर्माटिंग बटन आपको अपनी इच्छानुसार संदेश को फॉर्माट सुविधा देता है। फिर अपने संदेश को भेजने के लिए भेजें बटन पर क्लिक करें। सफलता पूर्वक भेजे गए सभी email भेजे गए संदेश folder में संरक्षित हो जाएंगे। आपके कुछ अपूर्ण संदेश, draft folder में संरक्षित हो जाएंगे। आप इन draft संदेशों को कभी भी पूरा कर भेज सकते हैं। नया संदेश बनाने के लिए पहले नया संदेश बनाएं यानि compose mail पर क्लिक करें। फिर टू बॉक्स में उसकी email ID टाइप करें जिसे आप संदेश भेजना चाहते हैं। यदि आप संदेश की प्रती किसी अन्ने को भी भेजना चाहते हैं तो उसका email address cc box में टाइप करें। cc का अर्थ है carbon copy। अब विशेक शेतर में अपने संदेश का संख्शिप्त विशे टाइप करें। अब विशेक शेतर के ठीक नीचे खालिस्थान पर अपना संदेश लिख सकते हैं। पहला संदेश को चुनो तब reply पर क्लिक करो। तब आप compose प्रिष्ट पर निर्देशित कर दिये जाएंगे। जिस पर भेजने वाले का इमेल पता और संदेश का विशे पहले से ही दर्ज होगा। अब विशेक शेतर के ठीक नीचे खालिस्थान पर अपना संदेश लिखें। यदि आप संदेश ड्राफ्ट संदेश की भाती संरक्षित करना चाहते हैं तो सेव ड्राफ्ट या सेव नाउ पर क्लिक करें। अपने संदेश को भेजने के लिए भेजे बटन पर क्लिक करें। आप अपने इमेल संदेश के साथ दस्तावेस या चितर भी जोड़ कर भेज सकते हैं। कंपोज प्रिष्ट पर सबसे नीचे अटाच फाइल आइकान पर क्लिक करें। एक नई विंडो आपको निर्देशित करते हुए प्रकट होगी कि फाइल जिस फोल्डर में सुरक्षित हो उसे चुनो। जिस फाइल को जोड़ना चाहते हों उसे खोजे और फिर उस पर क्लिक करो। तत्पशाद विंडो पर ओपन पर क्लिक करें। जिस फाइल को जोड़ा है वह सबजेक्ट बॉक्स के नीचे दिखाई देगी। अपने संदेश को भेजने के लिए भेजे बटन पर क्लिक करें। एक संदेश अथवा कई संदेशों को मिटाने के लिए पहले इन बॉक्स पर क्लिक करें। तब उन संदेशों के बगल में बने, चेक पर क्लिक करें, जिनें आप मिटाना चाहते हों. और तब प्रिष्ट में उपर डिलीट आइकॉन पर क्लिक करें. इमेल अकाउंट से बाहर निकलने के लिए, पहले साइन आउट, लिंक ढूंडे, और उस पर क्लिक करें. जो प्राय है इमेल अकाउंट के दाई और होता है जिससे आपको इमेल प्राप्त हुआ है उसे जवाब देने के लिए reply विकल्प का चैन करें प्राप्त संदेश में व्यक्त की गई सभी इमेल आईडी पर जवाब भेजने के लिए reply all विकल्प का चैन करें यदि आप किसी विशेश संदेश को किसी ऐसे व्यक्ति को भेजना चाहते हैं जिसकी इमेल आईडी संदेश की किसी भी फिल्ड में नहीं है तो आप उस संदेश को उसे अग्रसारत या आगे किसी अन्य को भेज सकते हैं इसके लिए आपको forward बटन का प्रयोग कर इमेल आईडी टाइप कर और send बटन का चैन करना होता है सनलगन फाइलें वे फाइलें हैं जो इमेल संदेश के साथ जैसे रिपोर्ट, दस्तावेज और फोटो भेजें अब मुझे अपने अकाउंट में प्रवेश करके दिखाएं, एक संदेश बनाएं और एक फोटो के साथ अपने किसी मित्र को भेजें हाँ, मैं भी स्वयम प्रयास करने को उच्चुक हूँ झाल मैं जानती हूँ कि अब तुम इमेल सुविधाओं का उपयोग कर सकते हो यहाँ एक कतिविधी दी गई है जिससे आप अब तक सीखी बातों को दोहराएंगे प्रते एक प्रेश्ण के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज सही नहीं है रिपया पुनह प्रयाज करें सही है अच्छा प्रयाज इंटरनेट का उप्योग करने के विभिन रोचक तरीके हैं उनमें से एक है कि आप वोईस मेल भेज सकते हैं या इंटरनेट का उप्योग मोबाइल फोन की तरह कर सकते हैं सजदीदी वाँ यह तो बहुत ही रुमांचकारी है हाँ रोहन बहुत सारी ऐसी सेवाएं हैं जो इंटरनेट को टेलिफोन युक्त बनाती हैं आप उनमें से कुछ के बारे में मुझे कृपया बताईए बिल्कुल अब हम ऐसी सेवाओं के बारे में चर्चा करते हैं वाइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकोल एक तक्नीक है जिसका उप्योग इंटरनेट पर फोन सेवाओं के लिए किया जाता है VOIP के द्वारा इंटरनेट पर VOIP सेवा प्रदाता वह मानक कंप्यूटर की आवाज प्रनाली का प्रयोग कर कॉल की जा सकती है VOIP लंबी दूरी की पारंपरिक कॉल लागत की तुलना में अच्छी खासी बचत करता है VOIP के प्रमुख उदाहरन है Skype चलो सीखते हैं कि Skype को डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे किया जाए Skype संचार का एक ही अंत्र है जो इंटरनेट के माध्यम से संसार भर में कहीं पर भी मुफ्त में बात करने की अनुमती देता है आप अपने कंप्यूटर, लैप्टॉप से Skype प्रयोग करता वो लैंड लाइन या मुबाइल फोन पर शुलक रहित कॉल कर सकते हैं Skype के विशेशताएं हैं त्वरित संदेश भेजना, वोईस कॉल वो वीडियो कॉल Skype को डाउनलोड और इंस्टॉल करने के कदम पहले स्टाट बटन पर क्लिक करें, फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर पर एक बार जब इंटरनेट खुल जाए, तब एड्रेस बार में www.skype.com टाइप करें अब गो बटन पर क्लिक करें, या एंटर दबाएं Skype का होम पेज अब खुल जाएगा, तब डाउनलोड पर क्लिक करें डिवाइस सेक्शन में कम्प्यूटर डिफॉल्ट रूप से चुना गया है ततपच्चात, गेट स्काइप फॉर विंडोज डेस्टॉप Skype बटन पर क्लिक करें Skype setup.exe का प्रारंभिक प्रश्ट दिखाई पड़ेगा अब फाइल का कम्प्यूटर में समुचित स्थान पर सुरक्षित करने के लिए सेव बटन पर क्लिक करें एप्लिकेशन को स्थापित करने के लिए उस स्थान पर जाएं जहां पर सेटप फाइल को सुरक्षित रखा गया है और फिर Skype की सेटप फाइल Skype setup.exe पर डबल क्लिक करें फाइल खोले सुरक्षा चेतावनी दिखाई पड़ती है अब स्थापित करने की प्रक्रिया को शुरू करने के लिए रन बटन पर क्लिक करें अब drop-down menu से भाषा English का चैन करें और फिर I agree next बटन पर क्लिक करें तब continue बटन पर क्लिक करें Skype का स्थापन प्रारंब हो जाएगा स्थापन प्रक्रिया पूर्ण होने तक प्रतीक्षा करें एक बार जब स्थापन प्रक्रिया पूर्ण हो जाए तो नया अकाउंट बनाने के लिए create an account बटन पर क्लिक करें तब एक sign-in वेब प्रष्ट प्रकट होगा अब पंजीकरन फॉर्म पर आवश्यक विवरन दर्ज करें अब सुरक्षा शब्द दर्ज करें और फिर I agree continue बटन पर क्लिक करें आपका Skype अकाउंट बन जाएगा अब मैं आपको सिखाती हूँ कि आप संपर्कों के साथ समवाद स्थापित करने में Skype का प्रयोग कैसे करें हाँ, कृप्या समझाईए यह सब बहुत ही रोचक है Skype को चालू करने के लिए अपना Skype नाम वो पासवर्ड दर्ज करें और तरपच्चात Sign Me In बटन पर क्लिक करें अब यदि आप Skype में संपर्क जोड़ना चाहते हैं तो संपर्क मेनियो पर क्लिक करें और संपर्क जोड़े का चैन करें फिर Search Skype डारेक्टरी का चैन करें जिस व्यक्ति से आप जोड़ना चाहते हैं उसका Email ID, Phone Number, नाम वो Skype नाम संपर्क को ढूड़ने और फिर उसे संपर्क में जोड़ने के लिए Add Contact बटन पर क्लिक करें एक संपर्क प्रार्थना बॉक्स खुलेगा जिससे आप जोड़ना चाहते हैं उसे आमंतरत करने के लिए Send Request पर क्लिक करें जब वह व्यक्ति आपके आमंतरत को स्विकारेगा तो उसका नाम आपकी संपर्क सुची पर प्रदर्शित होगा आप संपर्क सुची से उस Online संपर्क का नाम चुन उससे संपर्क समबाद कर सकते हैं संपर्क सुची का जो सदस्य Online होगा उसके नाम के आगे चेक मार्क हरा हो जाएगा आप किसी के साथ गपशप करना चाहते हैं तो Contacts बटन पर क्लिक करें उस संपर्क के नाम के साथ एक चाट विंडो खुलेगी अपने करसर को चाट बॉक्स पर ले जाएं और अपना संदेश थाइप करना शुरू करें संदेश भीजने के लिए Send पर क्लिक करें अत्वा Enter बटन को दबाएं Voice Call के लिए Call बटन पर क्लिक करें यदि संपर्क आपकी Call स्विकार लेता है तो आप उससे बात कर सकते हैं Call काटने के लिए End Call बटन पर क्लिक करें यदि आपके कम्प्यूटर पर Web Camera स्थापित है तो आप Video Call भी कर सकते हैं Video Call करने के लिए Video Call बटन पर क्लिक करें आप संपर्क को चुन कर उससे फाइलें भी साजा कर सकते हैं फाइलें साजा करने के लिए पहले Conversation बटन को चुने फिर Send बटन को चुने फिर File बटन को चुने आप जिस फाइल को भेजना चाहते हैं उसे खोजें और फिर Open पर क्लिक करें आपका संपर्क भी आपको फाइलें भेज सकता है यदि कोई फाइल भेजी गई होगी तो संपर्क सूची के नोटिफिकेशन विंडो में औरेंज चेक मार्क्स के रूप में प्रदर्शित होगी आप Save As बटन का चैन कर फाइल प्राप्ट कर सकते हैं ततपश्चाद जिस स्थान पर आप फाइल को संरक्षित करना चाहते हो का चैन करें फिर Save बटन का चैन करें उस स्थान का चैन करें जहां आप फाइल को संरक्षित करना चाहते हैं और फिर Save बटन जो की एक टालोग बॉक्स में दिखाई पड़ता है पर क्लिक करें फाइल खोलने के लिए Open File या Show In Folder पर क्लिक करें यदि आप Skype का प्रयोग समाप्त कर चुके हूँ तो Sign Out करने के लिए Skype क्लिक करें फिर Sign Out बटन का चैन करें अब मैं आपको स्वता Skype का प्रयोग करते हुए देखना चाहती हूँ अवश्य मैं आपको एक और सेवा के विशय में बताती हूँ जिसका प्रयोग भी इसी उदेशी के लिए होता है इसे Hang Out कहते हैं Hang Out हाँ Hang Out यह Google द्वारा विकसित एक त्वरित संदेश वाहक और वीडियो चार्ट मंच है यह Google के तीन संदेश वाहक उतपाद, टॉक, Google+, Messenger और Hang Out का मिशृत संसकरन है Hang Out दो या दो से अधिक लोगों के मध्ये बाचीत को बनाए रखता है Hang Out एप्लिकेशन में बहुत सारी विशेशताएं है Hang Out का प्रयोग शुरू करने के लिए निम्नपदों का अनुसरन करें पहला Google Plus में Hang Out निशान को स्रजित करना Google Plus एक सोशल नेटवर्किंग साइट है जो Google के खाता धारकों के लिए बनाई गई है अब Hang Out का फ्रेम ढूनते हैं Hang Out Google Plus प्रिष्ट पर दाएं हाथ की और स्थित होता है आगे एक नया Hang Out बनाने के लिए Hang Out सुची में सबसे उपर के क्षेतर में New Hang Out पर क्लिक करें यह सुची आपके संपर्कों की सुची वह Google Plus के गोले के निशान में परिवर्तित हो जाएगी जिस आदमी को आप Hang Out से जोड़ना चाहते हैं उसके नाम के आगे के बॉक्स को चेक करें लोगों वह मंडली की खोज आप सच बॉक्स पर नाम, इमेल पते, अथवा फोन नंबर लिख कर भी कर सकते हैं अब Google Plus Hangout में गपशप प्रारंभ करने के लिए उन व्यक्तियों पर क्लिक करें जिनके साथ आप चाट करना चाहते हैं एक चोटी विंडो प्रकट होगी सेंट अ मेसेज, बॉक्स में लेक लिखें और एंटर दबाएं यदि आप अपने वार्तालाप में इमोजी जोड़ना चाहते हैं, तो मुस्कुराते चहरे पर क्लिक करें अथवा चैट इक्षेतर के दाई और से मुस्कुराते चहरे को उठाएं मनोभाव व इमोजी की एक सूची खुल जाएगी जिनका आप प्रयोग कर सकते हैं वे कई वर्गों में विभाजित होते हैं जो की मनोभाव स्क्रीन के उपर आईकॉन को चुन कर ले जाए जा सकते हैं आप चैट इक्षेतर के दाई और पर कैमरा आईकॉन पर क्लिक करके अपने हैंग आउट के साथ फोटो जोड सकते हैं यह है अपने कम्प्यूटर से फोटो का चैन करें का विकल्प या मोबाइल डिवाइसों पर विकल्प मेन्यू खोलेगा आप फोटो लेने के लिए अपने वेबकाम या कैमरे के फोन प्रयोग कर सकते हैं या आप किसी अन्य स्त्रोच से फोटो को जोड सकते हैं, जैसे की कम्प्यूटर अथवा फोन की मेमरी. चाट को वीडियो चाट में बदलने के लिए, चाट बॉक्स के उपर मौजूद वीडियो क्यामरा बटन पर क्लिक करें. दूसरे व्यक्ति को सूचना प्राप्त हो जाएगी, कि आप वीडियो चाट का प्रयास कर रहे हैं. आप कम्प्यूटर वा मौबाइल दोनों पर वीडियो चाट कर सकते हैं. यदि आप अपनी चाट सेटिंग को समन्वित करना चाहते हैं, तो चाट विंडो में गियर आइकन पर क्लिक करके आर्काइफ सेटिंग का चयन अपने साथ चाट करने से रोक सकते हैं. यदि आप मौबाइल का प्रयोग कर रहे हैं, तो मेन्यू बटन दबाएं और मेन्यू पर प्रकट हो रहे अपने विकल्प को चुने. आप चाट विंडो के बाएं हाथ पर मौजूद ग्रुप हैंग आउट बटन पर क्लिक करके समूह में हैंग आउट कर सकते हैं. चेक बॉक्स पर क्लिक करके आप समूह बना सकते हैं, जिसमें आप हैंग आउट करना चाहते हैं. आप चार्ट को भविश्य में कभी देखने के लिए यूट्यूब पर सनरक्षित भी कर सकते हैं क्या यह रोमांचक नहीं था? अब हम गतिविधी में भाग लेंगे रोहन, आजकल दुनिया भर में लोग एक दूसरे से बाते करने के लिए फेस्बुक वँ अन्य सोशल मीडिया सेवाओं का प्रयोग करते हैं दी-दी, फेस्बुक वँ सोशल मीडिया सेवाएं क्या है? मैं समझ नहीं पा रहा हूँ ओ, चिंता मत करो, मैं तुम्हें उनके बारे में बताऊंगी सोशल मीडिया उस साधन को दर्शाती है जिससे लोग इंटरनेट नेटवर्क से परसपर संबंध या आपसी समवाद स्थापित करते हैं और सूचना बनाते हैं, साजा करते हैं और आदान-प्रदान करते हैं सोशल मीडिया उनलाइन संचार के माध्यमों का संग रह है, जो की समुदाय आधारित, निवेश, आपसी समवाद, विशय वस्तु, साजा करने और सहयो को समर्पित है सोशल मीडिया एप्लिकेशन के उदाहरन हैं, फेस्बुक, ब्लॉग, ट्विटर और लिंक्डिन सोशल मीडिया के कई प्रकार होते हैं, चलो हम उन सब के बारे में और जाने सोशल मीडिया टूल के प्रकार है, उनलाइन चैट, ब्लॉग, सोशल नेटवर्किंग इंटरनेट पर किसी भी प्रकार के विचारों के आदान प्रदान को उनलाइन चैट कहा जा सकता है जिसमें की लिखित संदेश संचार भेजने वाले से प्राप्त करने वाले को उसी समय पर समभाहित होता है ओनलाइन चाट को पॉइंट ओपॉइंट संचार के साथ साथ मल्टिकास्ट संचार से संबोधित कर सकते हैं जिसमें एक व्यक्ति के संदेश को बहुत सारे लोग एक साथ प्राप्ट कर सकते हैं। उससे वॉइस या वीडियो चाट कर सकते हैं। याहू मिसेंजर और जी टॉक इसके उदाहरण है। ब्लॉग किसी व्यक्ति विशेश, समुह, अत्वा संगठन द्वारा रखा जाने वाला ओनलाइन बही खाता है। ब्लॉग का प्रयोग अपने किसी विशेपर जानकारी को इंटरनेट पर लिख कर साजह करने में किया जा सकता है। किसी हाल ही की घटना या नतीजे पर सूचना को साजह करने और रोचक चर्चा व्यक्ति वाद विवाद को साजह करने में किया जाता है। ब्लॉग के उदाहरण हैं ब्लॉगर और वर्डप्रेस। सोशल नेटवर्किंग एक मंच है जो उन लोगों के मध्य एक सामाजिक नेटवर्क या सामाजिक रिष्टा बनाता है जो एक दूसरे से अपनी रुचियां, क्रिया कलाप, प्रश्ट भूमी अत्वा वास्तविक जीवन के संबंधों को साजह करते हैं। वर्तमान में फेस्बुक सबसे अधिक प्रसिद सोशल मीडिया सेवा है। मुझे यह दिखाने दो कि आप उसका प्रयोग कैसे कर सकते हैं। बिल्कुल दिदी, रैं फेस्बुक में बहुत इच्चुक हूँ। फेस्बुक के प्रयोग के स्टेप्स फेस्बुक के प्रयोग करने का धंग है। पहले वेब ब्राउजर खोलें, तब एड्रेस बार में www.facebook.com टाइप करें। फिर गो पर क्लिक करें अत्वा एंटर बटन दबाएं। साइन अप में बॉक्स में पंजीकरन का विवरन भरें, फिर साइन अप बटन पर क्लिक करें। यह आपको तीन चरणों में पूर्ण वाली पंजीकरन प्रक्रिया पर ले जाएगा। अब संपर्क में जोडने के लिए Find Friends पर क्लिक करें। आप इस प्रिष्ट की प्रक्रिया को छोड़ भी सकते हैं। फिर प्रोफाइल सुझना प्रष्ट को भरें। आप इस प्रिष्ट की प्रक्रिया को भी छोड़ सकते हैं। आप अपने कंप्यूटर में मौजूद फोटो को अपनी प्रोफाइल पर अपलोड कर सेट कर सकते हैं। उसके बाद Save and Continue बटन पर क्लिक करें और आपका Facebook अकाउंट बन जाएगा। आप Find People You Know भाग में लोगों का नाम या email ID टाइप कर उन्हें जोड भी सकते हैं। आप अपनी अवस्था को भी Facebook पर अपलोड कर सकते हैं। इसके लिए Status बटन पर क्लिक करें और फिर अपनी अवस्था को टाइप करें और Post बटन दबाएं। टाइमलाइन टाब में आप अपने कारिस्थान, शहर, स्कूल और संबंधों का विवरन दे सकते हैं। टाइमलाइन बार में एक सर्च बॉक्स भी होता है, जहां आप अपने मित्रों का नाम लिख कर उन्हें खोज सकते हैं। और फिर उनकी प्रोफाइल देख सकते हैं। मित्रता का निवेदन भेजने के लिए अड़ फ्रेंड पर क्लिक करें। एक बार जब आप फेस्बुक पर समाप्त कर चुके हैं, तो आप फेस्बुक बार पर सेटिंग आइकॉन पर क्लिक करके साइन आउट कर सकते हैं। फिर लोग आउट विकल्प पर क्लिक करें। आपको संदेश, स्टेटस, मिसेज भेजने की अनुमती देता है, जो आपके मित्रों द्वारा देखा, वो पढ़ा चा सकता है। संदेश, स्टेटस, मिसेज भेजने के लिए अपडेट स्टेटस के नीचे ब्लांक बॉक्स पर क्लिक करें, और अपना संदेश टाइप करें फिर post बटन पर क्लिक करें किसी post अथवा, photo अथवा, content पर अपने विचार भेजने के लिए message के नीचे comment लिंक पर क्लिक करें एक text box दिखाई देगा अपने विचारों को टाइप करें और enter दबाएं Facebook बार आपको आपके मित्र के अनुरोध, संदेश और ततकालिक क्रिया क्लापों के विशे में बताता है दी गई आकृतियां उन्हें उजागर करती है Facebook कई व्यापारों के अपने ग्रहकों समवाद करने तथा कंपनी को बढ़ावा देने के तरीके को बदल रहा है Facebook पर पेज बनाना Facebook के उपयोगों में से एक है चुकि यह संसाधन शुल्क रही थै आप आसानी से इस साइट की पूरी क्षमता का उपयोग कर सकते हैं आप अपने बिजनेस की प्रुफाइल बनाने के लिए Homepage के तल पर स्थित Create a Page पर क्लिक करें Local Business और Place पर क्लिक करें Dropdown Box में सुची बद विकल्पों में से वर्ग का चैन करें और Form में विवरंट जैसे पता, शहर और संपर्क नमबर भरें Get Started बटन पर क्लिक करें अगली विंडो में आपको अपने वियापार के सभी विवरंट भरने होंगे आप जिस वियापार को बढ़ावा दे रहे हैं उसके बारे में कुछ बुनियादी जानकारियां उपलब्ध करानी होंगी अपने Page पर Profile Picture जोडने के लिए आप या तो अपने Computer पर उपलब्ध फाइल को अपलोड कर सकते हैं या अपनी Website से मंगा सकते हैं आप Page को अपनी पसंदीदा सूची में चोड़ सकते हैं आप अपने Business Page पर Payment Mode जोड़ कर अधिक लोगों तक पहुँच सकते हैं यदि आप Payment Mode जोडने के इच्चुक नहीं हैं तो आप इस चरण को छोड़ सकते हैं यदि आप अपने Page के लिए भुकतान पदती जोडने के इच्चुक हैं तो यह Window प्रकट होगी अपने देश के रूप में भारत का चुनाव करें जब आप Continue बटन पर क्लिक करते हैं तो एक Window प्रकट होती है जो आप से आपके Card के विवरन के बारे में पूचती है Card का विवरन भरें और Submit पर क्लिक करें भविश्य में खरीदारी के लिए Facebook आपके भुकतान की जानकारी को सुरक्षित रखेगा आप Account Settings में कभी भी यह जानकारी मिटा सकते हैं या Manage कर सकते हैं आप अपने मित्रों को अपने पेजगा सुझाव देकर उसे लोकप्रिय बना सकते हैं अपना पेज पसंद कराने के उदेश्य से आप अपने मित्रों को Build Audience बटन पर क्लिक कर आमंतरित भी कर सकते हैं आपके मित्रों के नामों की एक सुची प्रकट होगी आप अपना फेजग पेज देखने के लिए चुन सकते हैं और आमंतरित कर सकते हैं आप प्रिष्ट पर ही दिये गए विभिन आइकोनों पर क्लिक करके अपने पेजगी जानकारी प्रोफाइल फोटो को बदल सकते हैं स्टेटस मिसेज पोस्ट करने के लिए करसर को स्टेटस के नीचे के बॉक्स पर पहुँचाने के लिए वहाँ पर क्लिक करें अपना मेसेज टाइप करें और शेर पर क्लिक करें किसी पोस्ट अथवा फोटो अथवा कंटेंट पर अपने विचार भेजने के लिए मेसेज के नीचे कमेंट लिंक पर क्लिक करें। अपने करसर को कमेंट बॉक्स में पहुचाने के लिए क्लिक करें। अपने comment को type करें और keyboard पर enter दबाएं. Facebook account से sign out करना. Facebook से sign out करने के लिए home page पर उपर दाहिनी और drop down arrow बटन पर क्लिक करें. Facebook से बाहर निकलने के लिए log out पर क्लिक करें. अब अब अपने आप Facebook का प्रयोग करने की कोशिच करें. हाँ, अब मैं इतना जानता हूं! झाल झाल चलो अब ट्विटर नाम की एक और शक्तिशाली सोशल नेटवर्किंग साइट के बारे में जानते हैं ट्विटर के माध्यम से आप बाहर तक पहुँच सकते हैं और दुनिया भर में लोगों के साथ अपने विचार प्रभावी धंग से साजह कर सकते हैं यह फ्री है और दुनिया भर में लाखों लोगों द्वारा आपस में बातचीत करने वह सक्रिय रूप से जानकारी साजह करने में प्रयोग की जा रही है ट्विटर का प्रयोग करने के पद हैं पहले ट्विटर पर एक अकाउंट बनाए www.twitter.com पर जाएं और आवश्यक सूचना भर कर साइन अप करें एक बार जब आपने अपना अकाउंट बना लिया है और सफलता पूर्वक साइन इन कर लिया है तो आप ट्विटर का प्रयोग प्रारंभ कर सकते हैं यदि आप अपने अनुयाईयों के साथ कोई सूचना साजा करना चाहते हैं तो टेक्स्ट बॉक्स में अपना संदेश लिखें और फिर नीचे दिये बटन पर क्लिक करें ट्विट केवल 140 अक्षरों तक का ही हो सकता है अतह यह आपके ट्विट को संक्षिप्त रखता है उन व्यक्तियों का पीछा करने के लिए जिनसे आप ट्विट प्राप्त करते रहना चाहते हैं होम पेज पर दिये हुए मेन्यू बटन का प्रयोग करें और फिर हू टू फॉलो शेत्र के नीचे प्रदर्शित फॉलो बटन पर क्लिक करें किसी को सूची में जोडने के लिए उसकी प्रोफाइल पर जाईए और टूल बार में उसके आइकॉन पर क्लिक करें और अड़ और रिमूव फ्रॉम लिस्ट का चैन करें आपकी सूची के साथ ए प्रोफाइल विकल्प पर क्लिक करें फिर कंप्यूटर पर उस फोल्डर को चुनने के लिए जिसमें आपने फोटो सेव कर रखा है चूज फाइल पर क्लिक करें यह पिच्चर पूरी साइट पर आपके नाम के साथ दिखाई देगी यह जेपीजी जी आइफ या पी एनज फाइल होनी चाहिए और साथ सो के भी से छोटी होनी चाहिए प्रोफाइल का शेश विवरंड जैसे अपना नाम, स्थान या विब साइट भर सकते हैं यदि आप फेसबुक पर ट्वीट पोस्ट करना चाहते हैं तो प्रोफाइल पेज के तल पर पोस्ट यॉर ट्वीट ट चेक करें और सेव चेंजिस बटन पर क्लिक करें समय समय पर अपना पासवर्ड बदलते रहें समय समय पर अपना पासवर्ड बदल कर अपने अकाउंट की सुरक्षा करें इसके लिए सेटिंग में पासवर्ड पर क्लिक करें अपना पुराना पासवर्ड एंटर करें फिर दो बार अपना नया पास्वर्ड एंटर करें। फिर समाप्त करने के लिए चेंज पर क्लिक करें। तै करें कि आप ट्विटर से इमेल कब प्राप्त करना चाहते हैं। Notifications टाब के अंतरगत कारियों की एक सुची होती है। उन कारियों जिनके लिए आप इमेल प्राप्त करना चाहते हैं के बाद बॉक्सों को चेक करें। प्रतेक प्रोफाइल डिफॉर्ट बैंक ग्राउंड वो कलर स्कीम के साथ शुरू होती है। निम्न पदों के द्वारा आप इसका निजिकरन कर सकते हैं। सेटिंग की डिजाइन टैब पर क्लिक करें। आप चेंज बैग्राउंड इमेज बटन का प्रयोग करके उपलब्द चित्रों अथ्वा स्वेम के द्वारा अनलोड या अपलोड किये गए चित्रों में बैंक ग्राउंड का चैन कर सकते हैं। तब अपने कम्प्यूटर से अपलोड करने के लिए चूज फाइल पर क्लिक करें। चेंज डिजाइन कलर पर क्लिक करके आप रंग योजना के साथ भी खेल सकते हैं। देखते हैं कि क्या आप अपने आप कम्प्यूटर का उप्योग कर सकते हैं। अब मुझे यकीन है कि तुम फेस्बुक वो ट्विटर का आसानी से प्रयोग कर सकते हो प्रते एक प्रेश्ण के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज सही नहीं है रिपया पुनह प्रयाज करें सही है अच्छा प्रयाज सही नहीं है रिपया पुनह प्रयाज करें सही है अच्छा प्रयाज रोहन क्या तुम जानते हो कि कुछ ऐसी वेब साइटे भी हैं जो धेर सारी ऐसी जानकारियां उपलब्द कराती हैं जिनका आप प्रयोग कर सकते हैं नहीं दीदी ये कौँचे साइटे हैं वे हैं यूट्यूब और विकिपीडिया दो सरवाधिक लोकप्रिय साइटे हैं जिनके द्वारा सूचना प्राप्त कर सकते हैं वो साजह कर सकते हैं यूट्यूब गूगल द्वारा पेश की गई एक फ्री वेब साइट है यह 2005 में बनाया गया वीडियो शेर करने का मंच है यूट्यूब अर्बो लोगों को मूल रूप से बनाये गए वीडियो को खोजने, देखने वा साजह करने की अनुमती देता है यूट्यूब दुनिया भर में लोगों को जुड़ने, सूचित और प्रिरित करने के लिए मंच उपलब्ध कराता है तथा मूल सामगरी संचित करने वाले छोटे वा बड़े विज्यापन दाताओं के लिए एक वितरन मंच के रूप में कारे करता है यूट्यूब चलाने के लिए आपको इंटरनेट कनेक्टिविटी, एडॉप फ्लाश प्लेयर और स्पीकर की अवश्यक्ता होगी पहले स्टार्ट बटन पर क्लिक करें और इंटरनेट एक्स्प्लोरर खोले फिर एड्रेस बार में www.youtube.com टाइप करें और गो बटन पर क्लिक करें या एंटर दबाएं यूट्यूब वेब पेज लोड होता है आप पेज के टॉप पर सर्च बार देख सकते हैं अब Search Items या Search Keywords टाइप करें और Search बटन पर क्लिक करें या एंटर दबाएं फिर समबंधित वीडियो देखने के लिए लिंक पर क्लिक करें आप देखें कि चैनित वीडियो वीडियो प्लेयर में चलने लगता है। आप वीडियो प्लेयर के नीचे विभिन नियंतरक जैसे प्ले, पॉज, वॉल्यूम, म्यूट, टोटल टाइम, चेंज क्वालिटी और फुल स्क्रीन देख सकते हैं। आप वीडियो के नीचे वीडि वीडियो देखने के लिए आपको लॉग इन अकाउंट की आविशकता होती है। गूगल अकाउंट का प्रयोक करते हुए, यूट्यूब मत साइन इन करने के लिए यूट्यूब वेब पेज के दाएं हाथ के कोने में सबसे उपर साइन इन बटन पर क्लिक करें। गूगल पेज प्रकट होगा सर्च बॉक्स के बाद अप्लोड बटन पर क्लिक करें पहली बार उप्योग करने वालों से यह अपना चानल स्थापित करने के लिए कहेगा और कुछ निजी जानकारियां जैसे लिंक और जन्मतित ही पूछेगा इन विवरणों को भरें और continue to upload बटन पर क्लिक करें पिर select file to upload बटन पर क्लिक करें अब अपने computer के माध्यं से browse करें जो वीडियो आप अपलोड करना चाहते हैं उसे चुनें फिर open बटन पर क्लिक करें आप देखेंगे कि uploading चालू हो गई है और प्रगती आपको वेब पेज पर दिखाई देती है जब अपलोडिंग पूरी हो जाती है तो एक संदेश अपलोड कम्पलीट प्रकट होता है आप बाद में वीडियो यूट्यूब पर देख सकते हैं चाहते हैं उसे चुने फिर ओपन बटन पर क्लिक करें आप शीर्शक व उसका वर्णन भी जोड सकते हैं और वीडियो की गोपनियता सेटिंग भी कर सकते हैं एक बार जब वीडियो अपलोड हो जाता है तो आप वीडियो मैनेजर का प्रियोग करके उसकी गोपनियता सेटिंग बदल सकते हैं या वीडियो को मिटा सकते हैं पहले वीडियो मैनेजर पर क्लिक करें तब जिस वीडियो को मिटाना है उस पर क्लिक करें तब आक्शन मेन्यू पर क्लिक करें और डिलीट का चैन करें एक पुष्टी करन संदेश प्रकट होगा येस डिलीट बचन पर क्लिक करने पर वीडियो मिट जाएगा मुझे दिखाओ कि अब आप यूट्यूब का प्रयोग स्वैम कर सकते हैं बिल्कुल झाल अब हम विकिपीडिया के बारे में पढ़ते हैं विकिपीडिया एक वेब अपलिकेशन है जो की किसी को वेब साइट पर रखे गए content को पढ़ने या edit करने की अनुमती देता है किसी information को access करने के लिए विकिपीडिया को प्रयोग करने के लिए उठाए जाने वाले कदम इस प्रकार है पहले Wikipedia साइट पर जाएं www.wikipedia.org तब सर्च बार में टेक्स्ट टाइप करें Language का चैन करें और फिर arrow बटन दबाएं अगला प्रश्ट आपके द्वारा मांगी गई जानकारी को प्रदर्शित करेगा पेज के सबसे उपर के भाग में पेज के contents उसके प्रतेक भाग के hyperlink के साथ होते हैं आप किसी विशेश section पर क्लिक करके सीधे उस section पर जा सकते हैं सामानिता सभी पेजों के आखरी से दूसरा पिछले भाग see also का होता है जहां संबंधित link दिखाए गए होते हैं और अंतिम भाग references का होता है जिसमें संबंधित विशे के विभिन link दिए होते हैं Wikipedia में किसी लेख को संपादित करने के बद है पहला यदि आप वर्तमान में उप्योग करता हैं तो sign in करें अथवा account बनाए तद पश्चात सफलता पूर्वक sign in करने के पश्चात edit link पर क्लिक करें अब वह उस page के लिए लेख युक्त एक window खोलेगा कुछ पर type करें या वहाँ जो लेख मिलें उसमें परिवर्तन करें यदि page के शिर्च पर आपको edit का विकल्प न दिखाई दे तो शायद पूर्ण परिवर्तनों की अधिक घटनाओं के कारण यह page सनरक्षित है यदि आप लेख के भाग में छोटा परिवर्तन कर रहे हैं तो उस भाग के बगल में edit link पर क्लिक करें यह बिना पूरा लेख खोले आपको लेख के उस भाग में परिवर्तन की अनुमती दे देगा अब page के अंत पर edit summary box में अपने द्वारा किये गए परिवर्तनों की व्याख्या दे अपने द्वारा किये गए परिवर्तनों की पूर्व समिक्षा करने के लिए शो प्रिव्यू बटन पर क्लिक करें यदि आप अपने द्वारा किये गए कारे से संतुष्ट हैं तो page के नीचे save page बटन पर हिट दे Wikipedia पर page बनाने से पूर्व आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए page बनाने से पूर्व मौजूदा लेख खोजे कोई आर्टिकल बनाने से पूर्व यह सुनिश्चत करें कि उसी विशे पर कोई आर्टिकल नाम में थोड़े फर्क के साथ paragraph पहले से ही तो मौजूद नहीं है आप जिस बारे में लिख रहे हैं उसके बारे में सूचनाओं का स्रोत ढूंडे आर्टिकल सोर्सिंग के ढंग पर विस्तरत निर्देश विकिपीडिया के WP साइट पेज पर पाए जा सकते हैं विकिपीडिया इन विश्यों पर पेज बनाने की अनुमती नहीं देता है व्यापार के लिए अपने उत्पाद का विज्यापन, व्यक्तिगत निबंध या मूल अनुसंधान, पर्याप्त साइटेशन के बिना उलेखन हीन विश्यों पर प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से आपसे ही संबंधित, किसी व्यक्ति या संगठन पर हमला, स्थानिय ला लिट की गई सामगरी का उदेश्य, सुर, नसर्गिक बनाए रखें, ग्राहक विश्य से अपने रिष्टे का खुलासा, पेज बनाने में व्यक्तिगत खातों का प्रयोग न करें, मददगार की भरती करें, समान विश्य पर कारे करने वाले प्रायोजक खोजें या विश् प्रस्तत करें, विकिपेडिया में पेज बनाने के लिए पद है, पहला यदि आप वरतमान में उप्योग करता हैं, तो साइन इन करें, अथवा अकाउंट बनाए, सर्च बॉक्स में अपने पेज का शीर्शक टाइप करें, फिर गो पर क्लिक करें, यदि जिस पेज का नुरोध किया है, अस्तित्व में नहीं है, तो सर्च पेज रिपोर्ट में लाल रंग में आर्टिकल के नाम के बाद, you may create the page की रिपोर्ट देता है, तब आप लाल आर्टिकल के नाम पर क्लिक कर आर्टिकल बनाना शुरू कर सकते हैं, यह एक blank editing window खोलेगा, पेज में टॉ अपने द्वारा किये गए परिवर्तनों की व्याख्या दे, अपने द्वारा किये गए परिवर्तनों की पूर्व समिक्षा करने के लिए Show Preview बटन पर क्लिक करें, यदि आप अपने द्वारा किये गए कारे से संतुष्ट हैं, तो पेज के नीचे Save Page बटन पर हिट दे, झाल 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 मुझे यकीन है कि तुम यूट्यूब, वर्व, विकिपीडिया के विशे में काफी कुछ जान गए हो। चलो अब गतिविधी में भाग लेते हैं।